Hello, welcome to my messy world. तो स्वागत है आप लोगों का Maa ka khauf part 2 में। सारा काम, झाड़ू पोछा बर्तन सब कुछ मैंने कर लिया और अभी मैं नहा धो के आके तैयार भी हो चुकी हूँ। अभी मुझे जाना है Airport मम्मी को रिसीव करने के लिए। ऑलरेडी लेट हो चुका है तो अभी बिना टाइम वेस्ट किए चलिए मेरे साथ। घर पे भी ताला लग चुका है और अभी मैं निकल चुकी हूँ Airport के लिए। पर मेरे निकलने से क्या होता है, इनका निकलना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। यहाँ मैं एक और चीज़ बता दूँ, इसका नाम है धेनु। मेरा जो टू व्हीलर है उसका नाम है धन्नो और ये है धेनु। तो आज हम धेनु पे बैठ के जाएंगे मम्मी को लाने, क्योंकि धन्नो में तो एडजस्ट नहीं कर सकते ना, बैग्स भी होंगे। एक और इम्पोर्टेंट बात, आप लोग मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियोस को ढेर सारा प्यार दीजिए, लाइक शेयर कमेंट सब कुछ कीजिए। अरे सपोर्ट तो करना ही होगा ना, तो कीजिए ना। और बजरंगबली का नाम लेते हुए हमारा जर्नी स्टार्ट हो गया। रास्ते पे कभी धूप, कभी बारिश, कभी ज़ोरदार बारिश मिल रहा था और इसी बारिश का ही कमाल है। ट्रैफिक जाम मिल गए, ट्रैफिक के वजह से हम लेट थे और भी ज़्यादा लेट हो गए। तो अभी गाड़ी भगाना नहीं, उड़ाना पड़ेगा। हार्श ड्राइविंग भी करना सेफ़ नहीं है, ज़्यादा स्पीड से चलाना इज़ नॉट सेफ़। तो लिमिट में रह के जितना जल्दी हो सके हम जाने की कोशिश कर रहे थे और धीरे-धीरे एक-एक जगह पार कर रहे थे। और ये रहा क्लॉक टावर जो हम क्रॉस कर चुके हैं। यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है Airport, तो थोड़ा सा सुकून मिला। पर हमें पता चल रहा था कि नेक्स्ट फाइव टू सेवन मिनट्स में लैंडिंग होने वाली है, तो अभी टाइम मैच करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल था, तो हम सेफली जा रहे थे Airport की ओर।
अब इतनी जल्दबाजी में कोई बाहर का नज़ारा कैसे एंजॉय करे। तो बाहर देखने का तो मन ही नहीं था, टाइम ही नहीं था, पर यहाँ पर रुकना तो बनता था, चाहे कितनी भी लेट हो जाए। ये है माँ काचाकांति मंदिर और भोले बाबा भी है यहाँ पर, तो यहाँ पर रुकना तो बनता है। मैं अक्सर ही इसी मंदिर में आती जाती रहती हूँ। कभी मुझे टाइम मिला, कभी टाइम ना भी मिले, आसपास कहीं से जाना हो, कभी ऐसे वेले बैठे हैं तो मैं चली जाती हूँ मंदिर में, मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। और ये है मेरे भोले बाबा, माय प्रोटेक्टर। कुछ भी कंप्लेन हो मैं इन्हीं से ही करती हूँ, क्योंकि कोई और सुनने वाला तो है नहीं। और ये रही माँ Kachakanti, just look at her face, एकदम शांति सी मिलती है इन्हें देखकर। पर आज थोड़ा ज़्यादा जल्दी में थी तो जल्दी जल्दी निकल गई वहाँ से, क्योंकि बहुत ज़्यादा लेट हो चुका।
और फिर वापस से हमारा धेनु हवा को चीरते हुए, अपने गति को बढ़ाते हुए हमें मंजिल की ओर लेके जा रहा है टाइम से पहुंचाने के लिए। और तब तक तो फ़ोन भी आ चुका है कि फ़्लाइट लैंड हो चुकी है, पर हमें अभी भी और पाँच मिनट लगेंगे जाने में। तो मम्मी को बोला कि आप अंदर ही रहिए तो मम्मी ने बोला कि अभी तक हम फ़्लाइट में ही हैं, नीचे नहीं उतरे हैं। तो मैंने बोला निकलने से पहले फ़ोन कर दीजिएगा और ऐसे ही बात करते करते हम पहुँच गए Airport. अभी टेबल घूम चुका था। मम्मी के बाहर आने से पहले ही हम यहाँ पर पहुँच चुके थे। तो अलग ही लेवल की शांति थी और मैंने सोचा थोड़ा इधर उधर घूम लेती हूँ। तभी मेरी नज़र पड़ी कुछ लोगों पर जो एरोप्लेन्स में जाने की जो सीढ़ी होती है वो बाहर लगी हुई थी और लोग इसके ऊपर चढ़ के एरोप्लेन्स देख रहे थे। तो मेरा भी मन किया देखने का। तो थोड़ी इधर उधर पहले घूमी और फिर मैं भी जाके चढ़ गई और मुझे दिखाई दिया ये बड़े बड़े एरोप्लेन्स। पर उसी वक्त मम्मी का फ़ोन आया है कि वो निकल चुकी है तो मुझे आगे थोड़ा जाना है। तो बिना टाइम गवाए मैं निकल गई यहाँ से और फिर चली गई मम्मी के पास। जाते ही मम्मी ने मुझे अपना बैग पकड़ा दिया और वो सीधा निकल गई। हल्की फुल्की बारिश हो रही थी, पर ऐसा कौन करता है भला। एक तो नन्ही सी जान, सुबह से किया इतना काम, बड़ी परेशान और रखना पड़ा इतना सारा सामान। मैं तो थक गई। भूख भी लगी थी तो मैंने डोनट खाई और Airport को बोला बाय बाय। और आप लोगों से भी विदा लेती हूँ, मिलती हूँ मेरी नेक्स्ट वीडियो में। वो भी बहुत ही अच्छा होगा, कुछ ना कुछ तो होगा। तो आप लोग भी मुझसे जुड़े रहिएगा। Bye bye.